एवरीवन, मैं महेंद्र पांडे आप लोगों का अपने YouTube channel Kci Tally specialist में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आया हूं। ये वीडियो जो मेरा है वो Tally के complete शॉर्टकट्स पर मैंने बनाया है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स हैं। और सबसे बड़ी बात, इसमें सारे शॉर्टकट्स जो हैं स्टेप बाय स्टेप दिए गए हैं, अलग-अलग विंडो में अलग-अलग जो शॉर्टकट्स यूज़ किए जाते हैं वो आपको मैंने इसमें बताया हुआ है। और जो शॉर्टकट्स रिपीट हो रहे हैं अलग-अलग टाइम में, वो उनका अलग विंडोज़ में, उनका अलग-अलग जगह पर अलग-अलग यूज़ है, किस जगह पर उसका क्या यूजेस है वो मैं complete इसमें आप लोगों को बताऊंगा। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को बिना स्किप किए आप लास्ट तक देखें, तभी आपको complete शॉर्टकट्स का नॉलेज हो पाएगा। और ये जो वीडियो है मेरा complete प्रेजेंटेशन पर है, इसमें अलग-अलग स्लाइडों में शॉर्टकट्स दिए हुए हैं स्टेप बाय स्टेप। और इसका यदि आप नोट्स तैयार करना चाहते हैं तो प्रत्येक स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, जिससे आपको नोट तैयार करने में आसानी हो जाएगी। तो ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस को प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें तथा बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, because यदि कोई भी नई वीडियो अपलोड होती है तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलेगा। और हमारे इस चैनल पर आपको Tally का complete course free of cost मिल जाएगा, तो आप Playlist पे जा करके प्रत्येक वीडियो को स्टेप बाय स्टेप आप देख सकते हैं। तथा कंप्यूटर से रिलेटेड, कंप्यूटर क्लासेस से रिलेटेड वीडियोस को देखना है तो कंप्यूटर बेसिक कोर्स की Playlist में आप जाएं, वो Videos यदि आप देख लेते हैं तो आपका कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी आप कोर्स कर रहे हैं, चाहे triple C, O level, D C A, D C इस टाइप के कोई भी कोर्स कर रहे हो आप, तो उसमें पूरा मदद करेगा वो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो टॉपिक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स की फॉर Tally.ERP9. अब हम देखते हैं एक एक अलग अलग स्टेप बाय स्टेप अलग अलग विंडो के आधार पे जो शॉर्टकट्स अवेलेबल हैं। सबसे फर्स्ट हम देखते हैं Tally ERP9 में स्टार्टअप विंडो जो आती है। जब हम Tally को ओपन करते हैं तो एक स्टार्टअप आता है, उसमें कुछ शॉर्टकट्स दिए होते हैं, जैसे है एक्टिवेट योर लाइसेंस। लाइसेंस को एक्टिवेट करने के लिए अल्ट प्लस ए हम प्रेस करते हैं। रीएक्टिवेट योर एग्जिटिंग लाइसेंस के लिए हम अल्ट प्लस बी प्रेस करते हैं। गेट आर रेंटल लाइसेंस के लिए, लाइसेंस का रेंटल लेने के लिए हम किराए पर लाइसेंस लेने के लिए अल्ट प्लस आई करते हैं। और अपडेट योर लाइसेंस, अपने लाइसेंस को अपडेट करने के लिए अल्ट प्लस यू प्रेस करते हैं। कॉन्फ़िगर एग्जिटिंग लाइसेंस के लिए अल्ट प्लस सी करते हैं। और एक्सटेंड योर रेंटल, अपने रेंटल लाइसेंस को और एक्सटेंड करने के बढ़ाने के लिए हम अल्ट प्लस एक्स करते हैं। Convert to regular licence, rental को हम रेगुलर में कन्वर्ट करने के लिए अल्ट प्लस ओ यूज़ करते हैं। ये सब सारे शॉर्टकट्स हैं, because shortcut से आपका वर्क बहुत ही स्मूथ और स्मार्ट हो जाता है, जिससे आप कोई भी काम बहुत जल्दी कर पाते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। Log in as remote Tally dot net users हैं यदि आप, तो उसके लिए आपको अल्ट प्लस एल प्रेस करना होगा। अगर आप एजुकेशनल मोड में Tally को यूज़ करना चाहते हैं तो अल्ट प्लस डब्ल्यू यूज़ करना होगा।
Gateway of Tally main window पर आएंगे आप। मेन विंडो के लिए जो शॉर्टकट्स हैं जैसे एक्टिवेट, आपको गेटवे ऑफ Tally एक्टिव करना है बिकॉज पहले से एक्टिवेट रहता है, लेकिन अगर हम कैलकुलेटर ओपन करते हैं फिर हम गेटवे ऑफ Tally पे आना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस एम करना होगा। कैलकुलेटर को एक्टिवेट करने के लिए हमें कंट्रोल प्लस एन करना होगा। वर्जन्स और अपडेट्स के लिए हमें कंट्रोल अल्ट प्लस टी करना होगा, जिससे हमें पता चल जाएगा हम कौन सा वर्जन यूज़ कर रहे हैं और अपडेटेड क्या है ये। तो और लाइसेंस एंड सर्विसेज के लिए हमें control alt and L use करना होगा। तो इन सारे शॉर्टकट से हम उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। कॉन्फ़िगरेशन के लिए control plus alt plus F use करना होगा। Tally में प्रिंट के लिए शॉर्टकट है अल्ट प्लस पी, और अगर प्रिंटिंग टाइम में उसका प्रीव्यू आप लेना चाहते हैं तो प्रिंट प्रीव्यू के लिए आपका अल्ट प्लस आई है शॉर्टकट। एक्सपोर्ट के लिए अल्ट प्लस ई यूज़ किया जाता है तथा ईमेल के लिए अल्ट प्लस एम यूज़ करते हैं। कुछ भी फाइल, कुछ भी बिल वगैरह अपलोड करना है तो अल्ट प्लस ओ यूज़ करते हैं। Tally शॉप पर जाना है तो हमें कंट्रोल प्लस एस करना होगा और लैंग्वेज को बदलना है तो हमें अल्ट प्लस जी करना होगा। इस तरह से कीबोर्ड को चेंज करना है तो अल्ट प्लस के करेंगे। कंट्रोल सेंटर जाना है ऑनलाइन अगर हमें तो कंट्रोल प्लस के करेंगे। हमें कोई सपोर्ट प्राप्त करना है, कोई हेल्प लेना है तो सपोर्ट सेंटर के लिए कंट्रोल प्लस एच करेंगे। हेल्प के लिए अल्ट प्लस एच प्रेस करेंगे हम। कंपनी को सेलेक्ट करना है तो एफ वन प्रेस करेंगे। कंपनी को बंद करना है तो अल्ट प्लस एफ वन करेंगे सट कंपनी के लिए। चेंज डेट, डेट को बदलना है तो एफ टू प्रेस करेंगे और उसका डेट पीरियड चेंज करना है, हमें एक मंथ का पीरियड देना है, दो मंथ, तीन मंथ या पूरा फाइनेंशियल ईयर का पीरियड चेंज करना है तो अल्ट प्लस टू करेंगे। कंपनी इंफॉर्मेशन के लिए अल्ट प्लस एफ थ्री, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट है कि हम अगर गेटवे ऑफ Tally के मेन मेन्यू में हैं और कंपनी इन्फो में जाना चाहते हैं तो अल्ट प्लस एफ थ्री करेंगे। कनेक्ट कंपनी अगर हम ऑनलाइन यूज़ कर रहे हैं तो कनेक्ट कंपनी के लिए एफ फोर करना होगा। फीचर्स का शॉर्टकट होता है, Tally में फीचर्स बढ़ाते हैं हम, जैसे फीचर्स हमें यूज़ करने होते हैं उसको हम एक्टिवेट डीएक्टिवेट करते हैं तो उसके लिए एफ इलेवन यूज़ करना होगा। कॉन्फ़िगर करने के लिए हमें एफ ट्वेल्व complete Tally की सेटिंग कम Tally का व्यू चेंज करना है या Tally में कोई भी रिलेटेड सेटिंग है तो उसको चेंज करने के लिए हम कॉन्फ़िगर पे जाते हैं और एफ ट्वेल्व प्रेस करते हैं। अब हम मास्टर क्रिएशन, जब हम कोई भी अकाउंट इन्फो से लेजर, ग्रुप या वाउचर टाइप या हम इन्वेंट्री में स्टॉक आइटम या पेरोल, पेरोल में हम एम्प्लॉय ग्रुप या एम्प्लॉय या पे हेड, अटेंडेंस ये सब क्रिएट कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड जो शॉर्टकट्स उस विंडो पर आती है तो वो, वो शॉर्टकट से आपको मिलेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स हैं, तो एक एक स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे जिससे आपको नोट्स तैयार करने में आसानी होगी। लेजर क्रिएशन का शॉर्टकट होता है कंट्रोल एल, ग्रुप क्रिएशन का होता है control plus G, voucher creation का होता है control plus V. Master creation window की बात हो रही है तो डिटेल्स के लिए अल्ट प्लस एल करेंगे।
सेट चेकबुक्स, चेकबुक को सेट करना है आपको तो अल्ट प्लस बी करेंगे और प्रिंटिंग के लिए चेकबुक को सेट करना है आपको, चेक को सेट करना है प्रिंट के लिए तो अल्ट प्लस एस करेंगे। क्रिएट कंपनी का शॉर्टकट होता है एफ थ्री। आइटम क्रिएशन के लिए कंट्रोल प्लस आई करेंगे। यूनिट क्रिएशन के लिए कंट्रोल प्लस यू करेंगे। कॉस्ट कैटेगरी क्रिएशन के लिए कंट्रोल प्लस एस करेंगे। एम्प्लॉय ग्रुप क्रिएशन के लिए कंट्रोल प्लस ओ करेंगे। अटेंडेंस टाइप क्रिएशन के लिए कंट्रोल प्लस टी करेंगे। पे हेड क्रिएशन के लिए हम कंट्रोल प्लस ई करेंगे। एम्प्लॉय क्रिएशन के लिए हम कंट्रोल प्लस पी करेंगे। तो ये शॉर्टकट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं जो आपके मास्टर क्रिएशन में आते हैं। जैसे लेजर को डिलीट करना है तो अल्टर में जा करके हम अल्ट डी कर लेते हैं। तो ये सब बेसिक सी चीज़ें हैं, वो आगे आपको मिलेंगी। डिलीट का शॉर्टकट लगभग सेम होता है हर जगह पे। अब हम वाउचर क्रिएशन विंडो में चेक कर लेते हैं कौन-कौन से वाउचर होते हैं, उनको हम कैसे क्रिएट करते हैं, सारे डिटेल, उसका शॉर्टकट क्या होगा। अकाउंटिंग वाउचर क्रिएशन का शॉर्टकट एफ वन है, इन्वेंट्री वाउचर क्रिएशन का shortcut alt plus F one है, पेरोल वाउचर क्रिएशन का shortcut control plus F one है, आपका ऑर्डर वाउचर का क्रिएशन का शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस एफ टू तथा कंट्रा वाउचर का शॉर्टकट एफ फोर है, पेमेंट वाउचर का शॉर्टकट एफ फाइव है, आपका रिसिप्ट वाउचर का शॉर्टकट एफ सिक्स होता है, जर्नल वाउचर का शॉर्टकट एफ सेवन होता है, सेल्स वाउचर का शॉर्टकट एफ एट होता है, परचेज वाउचर का शॉर्टकट एफ नाइन होता है। अगर हम वाउचर को बनाते टाइम पर उसको एक्सेप्ट करना चाहते हैं, हमने आज हम एंटर करके एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं, हम वाउचर को सेव करना चाहते हैं तो कंट्रोल ए करके हम वाउचर को सेव कर सकते हैं। अल्ट प्लस डिलीट करते हैं तो हम वाउचर को डिलीट कर सकते हैं, या लेजर डिलीट कर सकते हैं, या कंपनी को भी डिलीट करना है तो अल्टर में जा करके हम उसे डिलीट कर सकते हैं। क्रेडिट नोट वाउचर के लिए कंट्रोल प्लस एफ एट होता है, डेबिट नोट वाउचर के लिए कंट्रोल प्लस एफ नाइन होता है, रिवर्सिंग जर्नल वाउचर के लिए एफ टेन होता है। आपका मेमोज वाउचर जो होता है, ये सब नॉन अकाउंट वाउचर है, reversing, memos, optional and post dated voucher. तो इसके लिए कंट्रोल प्लस एफ टेन करेंगे। पोस्ट डेटेड वाउचर के लिए हम कंट्रोल टी करते हैं तथा ऑप्शनल वाउचर के लिए हम कंट्रोल एल प्रेस करते हैं। सेकेंडरी लेजर क्रिएशन, अगर बीच में हमें वाउचर में ही लेजर को क्रिएट करना है तो अल्ट प्लस सी करते हैं। लेजर अल्ट्रेशन के लिए हम कंट्रोल प्लस एंटर करते हैं। पेरोल वाउचर के लिए हम कंट्रोल प्लस एफ फोर करते हैं तथा अटेंडेंस वाउचर के लिए हम कंट्रोल प्लस एफ फाइव करते हैं। पेरोल ऑटोफिल करना है या अटेंडेंस को ऑटोफिल करना है तो अल्ट प्लस ए करते हैं। परचेज ऑर्डर वाउचर का शॉर्टकट होता है alt plus F four, sales order voucher का शॉर्टकट होता है अल्ट प्लस एफ फाइव। तो ये शॉर्टकट्स हैं, इनका स्क्रीनशॉट आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। अब हम आगे निकलते हैं। रिसिप्ट नोट वाउचर का शॉर्टकट होता है alt plus F nine, delivery note voucher का शॉर्टकट होता है alt plus F eight, rejection in voucher का शॉर्टकट होता है control plus F six, rejection out voucher का शॉर्टकट होता है alt plus F six, stock journal voucher का शॉर्टकट होता है alt plus F seven, stock queries का शॉर्टकट होता है alt plus S, nature of payment का शॉर्टकट होता है alt plus N, tax analysis का शॉर्टकट होता है alt plus A, cancel a voucher, एक वाउचर को कैंसिल करना है तो कंट्रोल प्लस एक्स होता है।
एज वाउचर मोड के लिए हम कंट्रोल प्लस बी यूज़ करते हैं। अकाउंटिंग इनवॉइस आइटम इनवॉइस के लिए हम टॉगल करना है तो अल्ट प्लस आई करते हैं। आपने पीछे देखा कि प्रिंट विथ प्रीव्यू के लिए भी अल्ट आई यूज़ करते हैं और यहाँ पर हम account invoice to item invoice toggle करने के लिए भी अल्ट आई यूज़ करते हैं। जूम के लिए हम अल्ट प्लस जेड यूज़ करते हैं। स्क्रीनशॉट आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं रिपोर्ट मेनूज में। जो रिपोर्ट मेनूज विंडो आता है, जब हम डिस्प्ले करते हैं, कोई भी रिपोर्ट लेते हैं तो उसके लिए कुछ शॉर्टकट्स यूज़ किए जाते हैं। जैसे डिटेल्ड के लिए हम अल्ट प्लस एफ वन करते हैं, वैल्यूएशन चेक करना है तो हम एफ सेवन करते हैं, न्यू कॉलम के लिए हम अल्ट प्लस सी करते हैं, अल्टर कॉलम करना है, कोई भी कॉलम अल्टरेशन करना है तो अल्ट प्लस ए करते हैं, डिलीट करना है कॉलम को तो अल्ट प्लस डी करते हैं, ऑटो कॉलम के लिए हम अल्ट प्लस एन करते हैं तथा इन्वेंट्रीज रिपोर्ट चेक करना है तो एफ नाइन करते हैं, अकाउंट से रिलेटेड रिपोर्ट चेक करना है तो एफ टेन करते हैं, कोई भी रेंज चेक करना है तो अल्ट प्लस एफ ट्वेल्व करते हैं, वैल्यू के लिए हम कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व करते हैं। ग्रुप वाइज अगर हमें चेकिंग करना है, देखना है तो एफ फोर करते हैं और आइटम वाइज यदि हमें चेक करना है तो हम एफ फाइव करते हैं। तो ये आपका था Tally के इम्पॉर्टेंट शॉर्टकट्स और complete Shortcuts आप कह सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल Kci Tally specialist को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, बिकॉज इस पर बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलती रहेंगी और मिलती हैं और मिलती रहेंगी। तो आज के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।